नमस्कार फ्रेंड, welcome back. Friends, 19 जुलाई को UFBU और IBA के बीच में मीटिंग हुई और मीटिंग का रिजल्ट, हालांकि ये मीटिंग आईबा का एचआर कमेटी ने कॉल किया था मेडिकल इंश्योरेंस के बारे में बात करने के लिए, लेकिन जब UFBU और AIBA का सर्कुलर आया तो उनमें पांच छह पॉइंट और ऐड किए गए regarding five day banking, twelfth bipartite, pension revision, in addition to medical insurance. लेकिन इन सब मुद्दों पे बात करने पे फायदा या नुकसान क्या हुआ? जब भी मीटिंग होती है, कहना नहीं चाहिए, हमारे जो UFBU का अचीवमेंट है, one hour lunch, one hour meeting, nothing else. क्योंकि सारे जो प्रॉब्लम है वो एज it is outstand कर रहे हैं और उनका रेजोल्यूशन के बारे में ना UFBU बात करती है और ना IBA बात करती है। मेडिकल इंश्योरेंस का मीटिंग हुई, उसमें क्या बातें जो भी निकल के आ रही हैं, ऐसे में एम्प्लॉइज की बात तो नहीं, लेकिन रिटायरीज के ऐसी कोई बेनिफिट की बात नहीं आई। सारे जगह कैपिंग लगा दिए गए। बीमार आदमी जब हॉस्पिटल में एडमिट होता है तो सारे कैपिंग के बाद उसके बेनिफिट क्या मिलेगा? लेकिन अभी भी सारे कुछ वो हैं। मेडिकल इंश्योरेंस के बारे में ये बातें नहीं हुई कि रिटायरीज के लिए जो भी प्रीमियम होगा वो बैंक एम्प्लॉयर द्वारा दिया जाएगा, जीएसटी में कोई रिलीफ नहीं होगा, केवल दो लाख बेस पॉलिसी बना के सारे कैपिंग लगा के अगर इंश्योरेंस प्रीमियम कर दिया जाता, कम कम क्या थोड़ा बहुत कम किया जाता है तो उससे क्या बेनिफिट होगा? शायद नहीं। अब बात करते हैं कि मीटिंग और लंच की। आपको याद होगा, आप भी जब बैंक में ट्रेनिंग में करने में जाते थे, मेरा एक्सपीरियंस है कि मैं जब क्लास लेता था तो आफ्टर लंच के बाद से जो भी सेशन होते हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेंट थोड़ा खाना खाने के बाद, लंच के बाद सुस्त हो जाते हैं और वो एक्टिव एक्टिवनेस नहीं रहती है जो प्री लंच होता है। और जनरली ये भी होता है, आपने जितने भी बैंक की मीटिंग अटेंड किए हैं और शायद बड़े-बड़े मीटिंग अटेंड किए हैं, एसएलबीसी की मीटिंग मैंने कई बार कंडक्ट भी कराया है, लेकिन सब जगह पहले मीटिंग कंडक्ट होती है, काम की बातें होती हैं, काम की बातें होती हैं, उसके बाद लंच का आयोजन होता है। लेकिन एक नई रीति IBA ने शुरू किया है, आइए खाइए और फिर सो जाइए।
जो डिस्कशन का मुद्दा है उस समय आप एक घंटे का लंच, एक घंटे का मीटिंग, उसके बाद आप चले जाइए। यानी आप आइए, मीटिंग की बात ना करिए, पहले लंच करिए और लंच करने के बाद थोड़ा बहुत आप मीटिंग पे हाँ हूँ ना नू करके आप चले जाइए। शायद ऐसी प्रथा केवल UFBU और IBA करते हैं कि जो पहले लंच करते हैं फिर मीटिंग करते हैं, और इसका नतीजा ये है कि हमारे किसी ऐसे प्रॉब्लम का रिजोल्यूशन UFBU और IBA द्वारा नहीं किया जाता है। 2020 जब अलेवेंथ बाइपार्टाइट फाइनल हुआ था, तब के रेजिडुअल इश्यूज चल रहे हैं, चल रहे हैं और रिजोल्यूशन के नाम पे नील। शायद आपको पता भी होगा कि 2015 में फोर सेकेंड दो सैटरडे बंद होने के लिए निर्देश आए थे। आठ साल बीतने के बाद भी रेस्ट दो सैटरडे बंद नहीं हो पाए। एक आम कॉन्शियसनेस बनने के बावजूद भी ये अभी भी इंप्लीमेंट नहीं हो पाया। और जब भी कोई मीटिंग होती है तो IBA और UFBU यही बात करते हैं, एक शांतिपूर्वक माहौल में एक एमिकेबल बात हुई और डिसीजन नहीं हुआ, अगला मीटिंग देखा जाएगा। ट्वेल्थ बाइपार्टाइट नवंबर 2020 से ड्यू है और अभी उसके इनिशियल टास्क नहीं शुरू हुए हैं। चार्टर ऑफ डिमांड में ऐसी कोई वेज स्ट्रक्चर की बात शायद मेरे ख्याल से नहीं नजर आ रही है। यूनियन UFBU की तरफ से क्या तैयारी है कुछ नहीं पता। हाँ, इस बार यह पता चला है कि 28 जुलाई को इनिशियल टॉक्स होने हैं, लेकिन उसमें भी क्या होगा, आइए लंच करिए और एक आदान प्रदान करिए बातचीत का, नमस्ते चले जाइए। There should not be a concrete discussion on any point by UFBU and IBA. Third point, pension revision 28 साल से चल रहा है। कितने भी बड़े प्रोजेक्ट हो, इंडिया, चाइना, हिंदू, किसी भी का, सारे प्रोजेक्ट के कैलकुलेशंस विद इन वीक दो चार दिन में हो जाते हैं, लेकिन बैंकर्स के पेंशन का कास्ट अभी तक पता नहीं चल पाया। कितना कास्ट आएगा, क्या होगा, कुछ नहीं पता। हम लोग हाथ पे हाथ रख के मीटिंग में जाते हैं और हाथ पे हाथ रख के चले आते हैं और ये कहते हैं next meeting will be called very shortly. ठीक है, निरीह बैंकर, निरीह बैंक रिटायरीज क्या कर सकता है? मेरी तरह केवल वीडियो बना सकता है और क्या कर सकता है? मन की भड़ास निकाल सकता है।
लेकिन UFBU के नेताओं पे कोई शिकन नहीं है। IBA के जो एडवाइजर, सीनियर एडवाइजर होते हैं, जो रिटायर्ड बैंकर्स होते हैं, वो बड़े घात किस्म के होते हैं, उनको कोई असर नहीं होता। यानी कि जितने भी हमारे Bankers issues हैं वो जैसे तैसे हैं, इवन हिलते तक नहीं हैं। मीटिंग हुई, लंच हुआ, नमस्ते हो गया, मिनट्स आ गए, सर्कुलर रिलीज हो गया, छह महीना, तीन महीना, छह महीना पेंडिंग हो गया, फिर date I, same process, recycling of the same process is going on without any resolution. कहना नहीं चाहिए इन ना नेताओं को ना IBA के अधिकारियों को कुछ भी इस बारे में आत्मग्लानि होती होगी कि हम कर क्या रहे हैं, हमारे जीवन का मकसद क्या है। हम किसी को भला भी नहीं कर सकते हैं तो बेकार है। फ्रेंड्स, ये मेरे मन की भड़ास थी, मैंने आपसे शेयर किया। आपको अच्छा लगे तो आप शेयर करिए, नहीं अच्छा लगे तो नमस्कार। Thank you.